नमस्कार और जय श्री कृष्ण। भगवत गीता हर रोज हमारे इस कार्यक्रम श्रेणी में आप भी हम भगवत गीता के अर्जुन विषाद योग के श्लोक को समझते हैं। आज हम दस नंबर के श्लोक को समझने की कोशिश करेंगे। श्लोक है, अपर्याप्तम तदस्माकं बलम भीष्माभिरक्षितम पर्याप्तम त्विदमेतेषां बलम भीमाभिरक्षितम। इसका सामान्य अर्थ है, भीष्म पितामह द्वारा रक्षित हमारा सैन्य बल पर्याप्त नहीं है और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों का यह सैन्य बल पर्याप्त यानी अधिक है। इस श्लोक का विस्तृत अर्थ और परिप्रेक्ष्य समझने की कोशिश करें। थोड़े ही क्षण पूर्व जो दुर्योधन अपनी सेना के महारथियों की गिनती कर रहा था और गर्व महसूस कर रहा था, अब सहसा वह आशंकित हो गया। उसने सामने दल में भीम को देखा। वह भीम की शक्तियों से सुपरिचित था। उसने बाल्यावस्था में अपने मामा जी की मदद से भीम को मृत्यु तक देने की कोशिश की थी, पर जिस तरह से भीम बच गया था और उसका बल और भी ज़्यादा हो गया था, वह उसको अच्छे से स्मरण में होने लगा। अब उसे परमवीर पितामह के नेतृत्व में खड़ी अपनी सेना भी कमज़ोर दिखने लगी। कितने भी वीर योद्धा क्यों न हो, भीम के संरक्षित सैन्य के आगे किसी का बल काम न आएगा, इस बात का दुर्योधन को अब अच्छी तरह से ज्ञान है। इस श्लोक का मानव जीवन में महत्व समझने की कोशिश करें तो इंसान जब कुछ गलत कर रहा हो, तब अनायास ही वह अपने आप में से विश्वास खो देता है। वह जो कर रहा है, उसमें उसे पूर्णतया विश्वास नहीं रहता है। बार बार उसका मन आशंकित होता रहता है। यह आभास इसीलिए होते हैं कि कहीं पर तो उसे सच्चे रास्ते पर चलने की प्रेरणा हो ही जाए। तो मित्रों, ये थी अर्जुन विषाद योग के दसवें श्लोक की प्रस्तुति। लेखन अल्पाबेन पुरोहित बड़ौदा से, और मैं प्रस्तुत करना आपका मित्र Naresh Kapadia. जय श्री कृष्ण। भगवत गीता हर रोज में कल एक और श्लोक के साथ फिर से मिलेंगे वहाँ तक। नमस्कार।